Hello everyone, this is Mohan Tiwari and your channel financial pandit. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ। हर एक दिन Mutual Fund और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेकर आता हूँ। वाकई में आप चाहते हो वीडियो का अपडेशन सबसे पहले मिले, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, लाइक और शेयर करना ना भूलो। देखो, पिछले तीन दिन से देखें तो मार्केट में लगातार दबाव है। Sensex ऑलमोस्ट 1800 Point टूट चुका है और 2022 का ये सबसे ज़्यादा गिरावट है लगातार तीन दिनों में, और ऐसा कोई भी दिन नहीं रहा। अगर हम 2022 के डाटा को देखें तो कोई भी ऐसा दिन नहीं रहा जिसमें लगातार हमें इतने बड़े-बड़े पॉइंट का गिरावट देखने को मिला। अगर परसेंटेज वाइज बात करें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट तीन परसेंट तक गिरावट देखने को मिला है। एक परसेंट हर एक दिन का यहाँ पे गिरावट दर्ज किया गया है और इस गिरावट के चलते बहुत ऐसे Mutual Fund है जिसमें काफ़ी ज़्यादा दबाव है। तो आज के वीडियो में हम यही बात करेंगे। आपके सामने हर एक कैटेगरी से कुछ ऐसे Mutual Fund रखूंगा जिसमें सबसे ज़्यादा गिरावट है, इस मार्केट का गिरावट का सबसे ज़्यादा असर देखने को मिला है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप अगर अपने Mutual Fund का रिव्यू करवाना चाहते हैं, अपने पोर्टफोलियो का रिव्यू करवाना चाहते हैं, एग्जैक्टली आप एक अपना Portfolio Design करवाना चाहते हैं, या फिर Mutual Fund से कोई भी क्वेरी हो आपके माइंड में, Retirement Planning हो या Investment Planning को लेके आप कुछ ना कुछ सोच रहे हो, आप यहाँ पे जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जाके आप पूरा डिटेल चेक कर सकते हैं और व्हाट्सअप नंबर के थ्रू यहाँ पे जुड़ सकते हैं। चलिए अब देखो, मैं आपको बता दूं कि अगर देखा जाए इस वीक में सबसे ज़्यादा दबाव किस सेक्टर पे रहा है। सबसे ज़्यादा अगर दबाव की बात करें तो यहाँ पे देखने को मिला है कि IT sector के जो स्टॉक्स हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट है और उस गिरावट का असर Mutual Fund पे भी देखने को मिला है। दूसरा कैटेगरी अगर मैं आपके सामने रखूं, अगर आप इंटरनेशनल Mutual Fund पे फोकस करोगे, वैसे Mutual Fund जिसका यहाँ पे पैसा इंटरनेशनल इक्विटीज़ पे लग रहा है, एग्जैक्टली वहाँ भी ज़्यादा दबाव देखने को मिला है। सबसे ज़्यादा दबाव इन दो कैटेगरी के Mutual Fund पे देखने को मिला है। चलिए वन बाय वन आपके सामने मैं डाटा रखना चाहता हूँ, लेकिन सबसे पहले कैटेगरी वाइज पे थोड़ा नज़र डाल लेते हैं। देखो, अगर टेक्नोलॉजी सेक्टर की बात करें तो इस वन वीक में 3.39% का गिरावट देखने को मिला है। अगर हम इंटरनेशनल इक्विटी की बात करें तो 1.97% का गिरावट है। सेक्टर फार्मा की बात करें तो यहाँ भी 1.67% का गिरावट है। वहीं पे अगर थीमेटिक ईएसजी की बात करें तो 1.57% का गिरावट देखने को मिल रहा है। अगर लार्ज कैप की बात करें तो 1.39% का गिरावट है। वहीं पे अगर मिड कैप की बात करें तो 1.21 और अगर यहाँ पे फ्लेक्सी कैप की बात करें तो 1.20% का गिरावट देखने को मिला है। आप देख सकते हो यहाँ पे जो सेक्टर वाइज जो Mutual Fund है किसके कैटेगरी में ऑन the average कितना दबाव है इस मार्केट में गिरावट के चलते आपके सामने है।
अब चलिए लार्ज कैप कैटेगरी से आपके सामने कुछ ऐसे Mutual Fund रखता हूँ जिसमें गिरावट ज़्यादा देखने को मिला है। वन वीक के डाटा पे अगर नज़र डालें तो यहाँ पे DSP top hundred equity fund की बात करें तो ऑलमोस्ट 2.10 परसेंट का गिरावट है। वहीं पे अगर Franklin India blue chip fund की बात करें तो ये भी फंड ऑलमोस्ट 2.03 परसेंट टूटा है। वहीं पे अगर नवी लार्ज इक्विटी फंड की बात करें तो ये भी Mutual Fund 1.90 परसेंट के करीब में इस वीक में टूटा है। वहीं पे अगर आईडीएफसी लार्ज कैप की बात करें तो 1.86 और एसबीआई ब्लू चिप फंड की बात करें तो 1.79 परसेंट का गिरावट देखने को मिला है। वहीं पे अगर कुछ बेहतरीन Mutual Fund जिस पे इन्वेस्टर सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं, जैसे कैनरा एपको ब्लू चिप फंड की बात करूं तो इस वीक में 1.38 परसेंट टूटा है। वहीं पे अगर मैं ICICI Prudential blue chip fund की बात करूं तो 1.39 परसेंट के करीब में, एक्सिस ब्लू चिप भी 1.39 परसेंट के करीब में, मिराए एसेट लार्ज के फंड की बात करूं तो 1.43 परसेंट के करीब में ये Mutual Fund भी टूटा है। पिछले वन वीक का डाटा आपके सामने रख रहा हूँ। चलिए अब मिड कैप कैटेगरी में आते हैं। यहाँ पे कुछ ऐसे Mutual Fund जिसमें सबसे ज़्यादा दबाव है। यहाँ पे देख सकते हो आईडीबीआई मिड कैप फंड की बात करें 2.06 परसेंट का गिरावट। फ्रैंकलिन इंडिया प्राइमा फंड की बात करें 1.93 परसेंट का गिरावट। सुंदरम मिड कैप फंड की बात करें तो यहाँ भी 1.84 परसेंट का गिरावट है। एल एन टी मिड कैप फंड की बात करें तो 1.81 परसेंट का गिरावट है। Axis mid cap mutual fund की बात करें तो 1.66 परसेंट का, और यहाँ पे SBI Magnum mid cap fund की बात करें तो 1.59 परसेंट का गिरावट है। कुछ ऐसे Mutual Fund जिस पे सबसे ज़्यादा असर देखने को मिल रहा है मार्केट के दबाव का, इट मीन्स कि ऐसे Mutual Fund में गिरावट काफ़ी ज़्यादा है। चलिए अगर मैं स्मॉल कैप की बात करूं तो स्मॉल कैप में देखने को मिला है जो सबसे ज़्यादा दबाव यहाँ पे कोटक स्मॉल कैप में 0.90 परसेंट का है। वहीं पे सुंदरम स्मॉल कैप में 0.88 परसेंट का है। B O I A X small cap में 0.70 परसेंट का, I D B I small cap की बात करें तो 0.60 परसेंट का, H D F C small cap में 0.43 परसेंट का। चलिए अब टेक्नोलॉजी सेक्टर की बात करते हैं। कुछ ऐसे Mutual Fund जैसे अगर हम टाटा डिजिटल इंडिया फंड की बात करें तो 3.57 परसेंट का गिरावट है। और वहीं पे Aditya Birla Sun Life digital India fund की बात करें 3.43 परसेंट का गिरावट है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल टेक्नोलॉजी फंड की बात करें तो 3.29 परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। वहीं पे अगर इंटरनेशनल एक्सपोजर के फंड की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट जो Nippon India US equity opportunity fund है यहाँ 3.26 परसेंट का गिरावट है। वहीं पे Nippon India Japan equity fund में 3.24 परसेंट का गिरावट है। अब फोकस्ड फंड की बात करते हैं। फोकस्ड फंड पे अगर नज़र डालें तो इस कैटेगरी में जो सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिला है एक्सिस फोकस 25 फंड पे, यहाँ पे 2.01 परसेंट का गिरावट है। यूटीआई फोकस इक्विटी फंड में 1.81 परसेंट का, अगर वहीं पे Aditya Birla Sun Life focus equity को देखें तो 1.80, मिराए एसेट फोकस्ड फंड को देखें तो 1.75 और ICICI Prudential focused equity fund को देखें तो 1.54 परसेंट का गिरावट देखने को मिला है। कुछ एक ऐसे फोकस्ड फंड कैटेगरी से Mutual Fund जिसमें ज़्यादा दबाव देखने को मिला है। चलिए अब आपके सामने फ्लेक्सी कैप कैटेगरी से रखते हैं। फ्लेक्सी कैप कैटेगरी से जो सबसे ज़्यादा दबाव है आप देख सकते हो यहाँ पे यूटीआई फ्लेक्सी कैप फंड है 2.98 परसेंट का गिरावट है। Aditya Birla Sun Life flexi cap fund में 1.94 परसेंट का, वहीं पे मोतीलाल ओसवाल फ्लेक्सी कैप में 1.85, टाटा फ्लेक्सी कैप फंड में यहाँ पे 1.82 और अगर एक्सिस फ्लेक्सी कैप फंड की बात करें तो 1.59 परसेंट के करीब में गिरावट देखने को मिला है। लेकिन मैं जो आपके सामने ये डाटा रखा हूँ ये सिर्फ आपके इन्फॉर्मेशन के लिए है। यहाँ पे आपको कोई भी नेगेटिव डिसीजन नहीं लेना है। इट मीन्स कि इस छोटे मोटे गिरावट को देख के आपको अपना कोई यहाँ पे Mutual Fund एसआईपी को स्टॉप नहीं करना है और ना ही रिडीम करना है। देखो, जो भी आप Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करते हो वो लॉन्ग टाइम के लिए करते हो और ऐसे में सिर्फ टाइम टू टाइम आपके पास इंफॉर्मेशन रखता हूं कि गिरावट में आप थोड़ा बहुत लमसम इन्वेस्ट करके और उसका थोड़ा सा मुनाफा ले सकें। तो इसलिए जब जब मार्केट में गिरावट होता है तो मैं आपके सामने ये डाटा लेके आता हूं कि थोड़ा सा आप समझ जाओ कि कैसे म्यूचुअल फंड्स में कितना दबाव है और कैसे म्यूचुअल फंड्स को आप फोकस कर सकते हो एडिशनल इन्वेस्टमेंट करके। जो भी आपका Mutual Fund एसआईपी चल रहा है उसमें आप थोड़ा बहुत एडिशनल इन्वेस्टमेंट करें। तो ये था आज का वीडियो। इस वीडियो से रिलेटेड आपके माइंड में कोई क्वेरी हो पेज या कमेंट बॉक्स में आए, क्वेरी जनरेट करें। आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिले एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।